कॉरोना जिसको एक बियर की ब्रांड की फॉर्म में जाना जाता था लेकिन अब ये शब पूरी दुनिया में एक वाइरस को लेकर चर्चा में है कॉरोना एक रहसी में वाइरस है जितनी तीजी से ये फैल रहा है बहुत घातक हो सकता है भारत और दुनिया के लिए आज जब मैं वीडियो बना रही हूँ जनवरी 27 चाइना में 80 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और 6 करोड से जादा लोगों की इस वाइरस की चपेट में आने की आशंका है चाइना के वोहान शेहर से फैलना शुरू हुआ है और अभी चाइना के पडोसी देश वाइतनाम से लेकर सिंगापुर, जेपान, साउथ कोडिया, थाइलेंड, फ्रांस, उनाइटिट स्टेट्स और नेपाल तक फैल चुका है इन देशों में जिन भी नागरिकों में कॉरोना वाइरस का टेस्ट पॉस्टिफ पाया गया है, सब लोगों ने चाइना में ट्रावल किया था तो इंडिया के लिए चाइना का पडोसी देश होने के साथ साथ, पॉपुलेशन जादा होने की वज़े से कितना बड़ा खत्रा पैदा हो सकता है क्या है कॉरोना वाइरस? पैदा कहां से हुआ? क्या कै इसके सिम्टम्स हैं? और कैसे इसे बचाफ किया जा सकता है? इनी सब पॉइंटर्स पे जानकारी शेर करूंगी मैं आज इस वीडियो में, तो बने रहे मेरे साथ एंड तक लास्ट विक जब मुझे इस वाइरस के बारे में पता चला और यूट्यूब पे सर्च किया तो देखा कि अभी तक इंडिया में, खासकर हिंदी में इसके बारे में ज्यादा जानकारी उपलब नहीं है तो सोचा क्यों ना मैं इस पे चर्चा करके जानकारी कठी करके आप सभी लोगों के साथ शेर करूँ कोरोना वाइरस क्या है और ही कितना घातक है जब लूनर न्यू इयर को चाइना सेलिब्रेट करने लगी हुई थी, तब डबलू एचो ने जानकारी दी चाइना में एक शहर वुहान में कोरोना वाइरस नाम का एक रहसिम में डेडली वाइरस फैल गया है एकॉर्डिंग टू साइंटिस्ट्स ये वाइरस एनिमल से हुमन में आया है अभी तक कि स्टेडी से जो नजर आया है चाइना में चमगादर का सूप या फिर स्नेक जैसे अजीबो गरीब जानवरों को खाया जाता है तो ये इस तरीके से जानवरों से इनसान में ट्रांसमेट हुआ है और अभी तक ये इनक्योरेबल है जी हाँ अभी तक इस वाइरस का कोई एंटीडोट या वाक्सिनेशन नहीं ढूंडा गया है इसका इलाज नहीं है हाला कि इनीचल स्टेज पे इसको कंट्रोल किया जा सकता है ये वाइरस जादा गहा तक इसलिए है इस बिमारी के सिंटम्स दिखने से पहले ही इनफेक्शन फैल जाता है साइंटिस्ट ने इस वाइरस को सार्ज और मॉर्ज जैसे जान लिवा वाइरसिस की फामिली में रखा है अगर आपको याद हो सार्ज वाइरस 2002 या 2003 में न्यूज में आया था और जो 37 देशों तक फैल गया था और 800 जादा लोगों की मौत हो गई थी ये डारेक्टली हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अटाक करता है अब देख लेते हैं क्या हैं इसके सिंटम्स इसके सिंटम्स बहुत ही कॉमन हैं जैसे की खासी, जुखाम या फिर निमोनिया में जैसे लक्षन देखने को मिलते हैं बिल्कुल वैसे ही कॉरणा वाइरस से इंफेक्टेड केसिस में पाए गये हैं इसके साथ साथ रुनिंग नोज, फीवर, हैडेक, कफ, सांस लेने में दिक्कत होना इनेशियल स्टेजिस के सिंटम है स्टेज 3 से 4 में किड्नी या हार्ट फेलर की वज़े से डेथ तक हो सकती है अच्छी बात ये है कि इंडिया में अभी तक एक भी केस कॉरणा वाइरस से पॉस्टिव नहीं पाया गया है तो ज़्यादा घबराने की जुरूरत नहीं है लेकिन अगर आपने इंटरनाशनल ट्रेवल किया है पिछले 15 से 20 दिनों में और खास कर अफेक्टेट कंट्रीज में और अगर आपको ये सिंटम्स दिखते हैं तो ज़रूर टेस्ट करवा लीजिए हलके में ना ले अब ये देख लेते हमारी भारत सरकार कवरनावारस को लेकर क्या कर रही है इंडिया गवंपनेट बहुत अच्छे से काम कर रही है ताकि ये वारस इंडिया में ना घुस पाए Health Ministry ने Health Advisory जारी किया है जिसके तहत चाइना से आने वाले भारत के साथ बड़े एरपोर्ट जैसे कि डेली, मुंबई, कौलकत्ता, हैदराबाद पर आने वाले हर पसेंजर का Medical Exam यानि की Thermal Screening की जाएगी ताकि अगर कोई इंसान Corona Virus से Infected है तो उसको एरपोर्ट जैसे आइसोलेशन में रख के उसका इलाज किया जाए ताकि ये वाइरस इंडिया में ना घुस पाए जब मैंने वीडियो बनाने के लिए दो दिन पहले रिसर्च स्टार्ट की थी इंडिया में तब एक भी सस्पेक्टेड केस नहीं था और लास्ट दो दिनों में ही 6 लोगों में इसके सिम्टम्स पाए गए हैं और वो सब ही अभी चाइना से ट्राइवल करके आए हैं दुबारा क्लियर कर देती हों कि वो वाइरस से इंफेक्टेड नहीं हैं बट सिम्टम्स मैच करने की वज़े से उनको सस्पेक्टेड काटेगरी में रखा गया है दोस्तों ये 6 नंबर को आप कम ना मानें क्योंकि ये फैलता बहुत तेजी से है और इनिशिल स्टेज पे इस जैसे बताया खासी जुखामसा ही लगता है बट इंडिया में आप सोचो कितने लोगों से इंट्राइट करते हो फैमली, ओफिस, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, एट सेक्टर, एट सेक्टर, तो ज़्यादा चांसे है कि अगर इंडिया में आया तो बहुत तेजी से इसका नंबर बढ़ेगा अब सबसे इंपोर्टेंट चीज, कि इस कॉरोना वाइरस से अपना बचाफ कैसे करें इंटरनाशनल ट्राइवल में चाइना जाने से बचें अगर आपकी फ्लाइट का स्टॉप ओवर है तो ट्राइ करें कि दूसरे रूट के थूँ फ्लाइट बुक करवाले अगर आप कॉस्मोपॉलिटन सिटीज में रहते हैं तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं टाइम मास्क का इस्तमाल जरूर करें नॉर्मल मास्क इस वाइरस को फिल्टर नहीं कर पाता तो N95 या फिर N99 नंबर मास्क यूज करें या आपको 100-500 रुपे तक केमिस्ट की शौप पे बहुत असानी से मिल जाएगा बाहर की कंट्री से इंपोर्डेट मीट कुछ टाइम तक बंद कर दे या फिर प्रहेच करें और अगर आपको खाना ही है तो रौ मीट ना खाएं उसे अच्छे से पका के खाएं यह communicable disease है तो जो भी ध्यान आप खास ही जुखाम में रखते हैं जैसे की time to time हाथ दोना, खासते होए मूपे रुमाल रखना वही सब चीजों का ध्यान रखे मैं आपको एक और जानकारी दे दूँ कि सभी देश चाइना में आने से इतने कत्रा रहे हैं इस time के सभी international events cancel कर दिये गए हैं Boxing Olympic qualifying event जो की चाइना में होने वाला था उसका venue change कर दिया गया और अब वो Jordan में हो रहा है अब बात करते हैं इसके इलाज को लेकर जैसे मैंने बता है इसके लिए कोई antibiotic उपलब नहीं है symptom based treatment है body virus में कितना फैल चुका है virus से body का कौन-कौन सा part effect हुआ है उसके basis पे treatment है last में दोस्तों मैं यही कहूंगे कि आप aware रहें news देखे या फिर google करके पता लगा ले कि इंडिया में क्या status है इस बिमारी का बट ऐसा सोचके कि ये तो भी बहार की देशों की बिमारी है हमें कोई फरक नहीं पड़ता तो प्लीज इसको lightly ना ले अवेर रहें और जादा से जादा लोग तक इस वीडियो को share करें ताकि लोग aware हो सके इस virus के बारे में और मैं उमीद करती हूँ कि आपने मेरे चानल आश्यमास किचन को सब्सक्राइब कर दिया होगा और अगर नहीं किया तो जल्द जल्दी से कर दे और देखते रहें आश्यमास किचन मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंटिल देन गुडबाई, टेक केर अपनर अपनर को ख्याल रखना उन्हें धेर सारा प्यार करना